नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम कक्षा नौ Kritika भाग एक का तीसरा पाठ reedh ki haddi का एनिमेशन के माध्यम से अध्ययन करेंगे। इस एकांकी के माध्यम से लेखक ने समाज में स्त्रियों के प्रति व्याप्त रूढ़िवादी मानसिकता पर प्रहार करते हुए स्त्रियों की शिक्षा एवं उससे उत्पन्न उनके आत्मविश्वास और साहस को दर्शाया है। तो लीजिए शुरू करते हैं एकांकी reedh ki haddi. मामूली तरह से सजा हुआ एक कमरा, अंदर के दरवाजे से आते हुए जिन महाशय की पीठ नजर आ रही है वे अधेड़ उम्र के मालूम होते हैं। एक तख्त को पकड़े हुए पीछे की ओर चलते चलते कमरे में आते हैं। तख्त का दूसरा सिरा उनके नौकर ने पकड़ रखा है।
अबे धीरे धीरे चल, अब तख्त को उधर मोड़ दे, उधर उधर, हाँ बस बस।
बिछा दूं साहब?
और क्या करेगा? परमात्मा की अकल बट रही थी तो तू देर से पहुंचा था क्या? बिछादू साहब, और ये पसीना किस लिए बहाया है?
ही ही ही।
हंसता क्यों है? अबे हमने भी जवानी में कसरतें की हैं, कलशों से नहाता था लोटों की तरह। ये तख्त क्या चीज है? उसे सीधा कर, यों, हाँ बस। और सुन, बहू जी से दरी मांग ला, इसके ऊपर बिछाने के लिए चद्दर भी कल जो धोबी के यहां से आई है वही।
नौकर जाता है। बाबू साहब इस बीच में मेजपोश ठीक करते हैं, एक झाड़न से गुलदस्ते को साफ करते हैं, कुर्सियों पर भी दो चार हाथ लगाते हैं। सहसा घर की मालकिन प्रेमा आती है। गंदुमी रंग, छोटा कद, चेहरे और आवाज़ से जाहिर होता है किसी काम में बहुत व्यस्त हैं। उनके पीछे पीछे भीगी बिल्ली की तरह नौकर आ रहा है, खाली हाथ। बाबू साहब दोनों तरफ देखने लगते हैं। मैं कहती हूँ तुम्हें इस वक्त धोती की क्या जरूरत पड़ गई? एक तो वैसे ही जल्दी जल्दी में।
धोती?
हाँ, अभी तो बदल कर आए हो और फिर न जाने किस लिए।
लेकिन तुमसे धोती मांगी किसने?
यही तो कह रहा था रतन।
क्यों बे रतन, तेरे कानों में डांट लगी है क्या? मैंने कहा था धोबी के यहां से जो चद्दर आई है उसे मांग ला। अब तेरे लिए दूसरा दिमाग कहां से लाऊं, उल्लू कहीं का।
अच्छा, जब पूजा वाली कोठरी में लकड़ी के बक्स के ऊपर धुले हुए कपड़े रखे हैं ना, उन्हीं में से एक चादर उठा ला।
और दरी?
दरी यहीं तो रखी है कोने में।
और बीबी जी के कमरे में से हारमोनियम उठा ला और सितार भी, जल्दी जा।
लेकिन वह तुम्हारी लाडली बेटी तो मुंह फुलाए पड़ी है।
मुंह फुलाए? और तुम उसकी माँ किस मर्ज की दवा हो? जैसे तैसे करके तो वो लोग पकड़ में आए हैं। अब तुम्हारी बेवकूफी से सारी मेहनत बेकार हो जाए तो मुझे दोष मत देना।
तो मैं ही क्या करूं, सारे जतन करके तो हार गई। तुम्ही ने उसे पढ़ा लिखा कर इतना सिर चढ़ा रखा है। मेरी समझ में तो पढ़ाई लिखाई के जंजाल आते नहीं। अपना जमाना अच्छा था, आ ई पढ़ ली, गिनती सीख ली और बहुत हुआ तो स्त्री सुबोधनी पढ़ ली। सच पूछो तो स्त्री सुबोधनी में ऐसी ऐसी बातें लिखी हैं, ऐसी बातें कि क्या तुम्हारी बी एम ए की पढ़ाई होगी। और आजकल के तो लक्षण ही अनोखे हैं।
ग्रामोफोन बाजा होता है ना?
क्यों?
दो तरह का होता है, एक तो आदमी का बनाया हुआ उसे एक बार चलाकर जब चाहे तब रोक लो और दूसरा परमात्मा का बनाया हुआ रिकॉर्ड एक बार चढ़ा दो, रुकने का नाम ही नहीं।
हटो भी, तुम्हें ठिठोली ही सूझती रहती है। ये तो होता नहीं कि उस अपनी लाडली उमा को राह पर लाते। अब देरी कितनी रही है उन लोगों के आने में?
तो हुआ क्या?
तुम्ही ने तो कहा था कि जरा ठीक ठाक करके नीचे लाना। आजकल तो लड़की कितनी ही सुंदर हो, बिना टीम टाम के भला कौन पूछता है। इसी मारे मैंने तो पाउडर वाउडर उसके सामने रखा था, पर उसे तो इन चीजों से न जाने किस जन्म की नफरत है। मेरा कहना था कि आंचल में मुंह लपेट कर लेट गई। भाई मैं तो बाज आई तुम्हारी इस लड़की से।
न जाने कैसा इसका दिमाग है, वरना आजकल की लड़कियों के सहारे तो पाउडर का कारोबार चलता है।
अरे मैंने तो पहले ही कहा था एंट्रेंस ही पास करा देते, लड़की अपने हाथ रहती और इतनी परेशानी ना उठानी पड़ती, पर तुम तो।
चुप चुप, तुम्हें कतई अपनी जबान पर काबू नहीं है। कल ये बता दिया था कि उन लोगों के सामने जिक्र और ढंग से होगा, मगर तुम तो अभी से सब कुछ उगले देती हो। उनके आने तक तो न जाने क्या हाल करोगी।
अच्छा बाबा, मैं ना बोलूंगी, जैसी तुम्हारी मर्जी हो करना, बस मुझे तो मेरा काम बता दो।
तो उमा को जैसे हो तैयार कर लो, न सही पाउडर, वैसे कौन बुरी है, पान लेकर भेज देना उसे। और नाश्ता तो तैयार है ना? आ गया रतन, इधर ला इधर, बाजा नीचे रख दे, चद्दर खोल, पकड़ तो जरा इधर से।
नाश्ता तो तैयार है, मिठाई तो वे लोग ज्यादा खाएंगे नहीं, कुछ नमकीन चीजें बना दी हैं, फल रखे हैं ही, चाय तैयार है और टोस्ट भी, मगर हाँ मक्खन, मक्खन तो आया ही नहीं।
क्या कहा, मक्खन नहीं आया? तो मैं भी किस वक्त याद आई है? जानती हो कि मक्खन वाले की दुकान दूर है, पर तुम्हें तो ठीक वक्त पर कोई बात सूझती ही नहीं। अब बताओ, रतन मक्खन लाए कि यहाँ का काम करे? दफ्तर के चपरासी से कहा था आने के लिए, सो नखरों के मारे।
यहाँ का काम कौन सा ज्यादा है, कमरा तो सब ठीक ठाक है ही, बाजा सितार आ ही गया, नाश्ता यहाँ बराबर वाले कमरे में ट्रे में रखा हुआ है, सो मैं तुम्हें पकड़ा दूंगी। एक आध चीज खुद ले आना, इतनी देर में रतन मक्खन ले ही आएगा, दो आदमी तो हैं।
हाँ, एक तो बाबू गोपाल प्रसाद और दूसरा खुद लड़का है। देखो उमा से कह देना कि जरा करीने से आए, ये लोग जरा ऐसे ही हैं। गुस्सा तो मुझे बहुत आता है इनके दकियानूसी ख्यालों पर। खुद पढ़े लिखे हैं, वकील हैं, सभा सोसाइटियों में जाते हैं, मगर लड़की चाहते हैं ऐसी कि ज्यादा पढ़ी लिखी ना हो।
और लड़का?
बताया तो था तुम्हें, बाप शेर है तो लड़का सवा शेर। बीएससी के बाद लखनऊ में ही तो पढ़ता है, मेडिकल कॉलेज में। कहता है कि शादी का सवाल दूसरा है और तालीम का दूसरा, क्या करूं मजबूरी है। मतलब अपना है, वरना इन लड़कों और इनके बापों को ऐसी कोरी कोरी सुनाता कि ये भी।
बाबूजी बाबूजी, कोई आते हैं।
क्या है? अरे ए प्रेमा, वे आ भी गए। अरे तू यहीं खड़ा है बेवकूफ, गया नहीं मक्खन लाने, सब चौपट कर दिया। अबे इधर से नहीं, अंदर के दरवाजे से जा। और तुम जल्दी करो प्रेमा, उमा को समझा देना, थोड़ा सा गा देगी।
ये बाजा वह नीचे ही रख गया है कमबख्त।
तुम जाओ, मैं रखे देता हूँ जल्दी। <laughs> आइए आइए।
बाबू गोपाल प्रसाद और उनके लड़के शंकर का आना, आंखों से लोक चतुराई टपकती है, आवाज से मालूम होता है कि काफी अनुभवी और फितरती महाशय हैं। उनका लड़का कुछ खींस निपोरने वाले नौजवानों में से एक है। आवाज पतली है और खिसियाहट भरी, झुकी कमर इनकी खासियत है।
<laughs> इधर तशरीफ लाइए, इधर ये बेंत लाइए, मुझे दीजिए। <laughs> मकान ढूंढने में तकलीफ तो नहीं हुई?
<clears throat> नहीं, तांगे वाला जानता था, और फिर हमें तो यहाँ आना ही था, रास्ता मिलता कैसे नहीं।
<laughs> यह तो आपकी बड़ी मेहरबानी है, मैंने आपको तकलीफ तो दी।
अरे नहीं साहब, जैसा मेरा काम वैसा आपका काम। आखिर लड़के की शादी तो करनी ही है, बल्कि यूं कहिए कि मैंने आपके लिए खासी परेशानी कर दी।
<laughs> ये लीजिए, आप तो मुझे कांटों में घसीटने लगे। हम तो आपके हैं, <laughs> सेवक हैं। <laughs> और कहिए शंकर बाबू, कितने दिनों की छुट्टियां हैं?
जी कॉलेज की तो छुट्टियां नहीं हैं, वीकेंड में चला आया था।
आपके कोर्स खत्म होने में तो अब साल भर रहा होगा।
जी यही कोई साल दो साल।
साल दो साल?
हाँ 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 जी, एक आध साल का मार्जिन रखता हूँ।
बात यह है साहब कि यह शंकर एक साल बीमार हो गया था। क्या बताएं, इन लोगों को इसी उम्र में सारी बीमारियां सताती हैं। एक हमारा ज़माना था कि स्कूल से आकर दर्जनों कचौड़ियां उड़ा जाते थे, मगर फिर जो खाना खाने बैठते तो वैसी की वैसी ही भूख।
कचौड़ियां भी तो उस जमाने में पैसे की दो आती थी।
जनाब, यह हाल था कि चार पैसे में ढेर सी बालाई आती थी और अकेले दो आने की हजम करने की ताकत थी अकेले। और अब तो बहुतेरे खेल वगैरह भी होते हैं स्कूल में, तब न कोई वॉलीबॉल जानता था, न टेनिस, न बैडमिंटन, बस कभी हॉकी या क्रिकेट कुछ लोग खेला करते थे, मगर मजाल की कोई कह जाए कि यह लड़का कमज़ोर है।
जी हाँ जी हाँ, उस जमाने की बात ही दूसरी थी। <laughs>
और पढ़ाई का यह हाल था कि एक बार कुर्सी पर बैठे कि बारह घंटे की सिटिंग हो गई, बारह घंटे। जनाब मैं सच कहता हूँ कि उस ज़माने का मैट्रिक भी वह अंग्रेजी लिखता था फर्राटे की कि आजकल के एमए भी मुकाबला नहीं कर सकते।
जी हाँ जी हाँ, ये तो है ही।
माफ़ कीजिएगा बाबू राम स्वरूप, उस ज़माने की जब याद आती है अपने को जब्त करना मुश्किल हो जाता है।
<laughs> जी हाँ, वह तो रंगीन जमाना था, रंगीन जमाना है।
<laughs> अच्छा तो साहब बिज़नेस की बातचीत हो जाए।
बिज़नेस? ओ अच्छा अच्छा, लेकिन जरा नाश्ता तो कर लीजिए।
यह सब आप क्या तकल्लुफ करते हैं?
<laughs> तकल्लुफ किस बात का? <laughs> ये तो मेरी बड़ी तकदीर है कि आप मेरे यहाँ तशरीफ़ लाए, वरना मैं किस काबिल हूँ। <laughs> माफ़ कीजिएगा जरा, अभी हाजिर हुआ।
आदमी तो भला है, मकान वकान से हैसियत भी बुरी नहीं मालूम होती। पता चले लड़की कैसी है।
जी।
क्यों, क्या हुआ?
कुछ नहीं।
झुककर क्यों बैठते हो? ब्याह तय करने आए हो, कमर सीधी करके बैठो। तुम्हारे दोस्त ठीक कहते हैं कि शंकर की बैकबोन।
इतने में बाबू रामस्वरूप आते हैं, हाथ में चाय की ट्रे लिए हुए मेज पर रख देते हैं।
आखिर आप माने नहीं।
<laughs> आपको विलायती चाय पसंद है या हिंदुस्तानी?
नहीं साहब, मुझे आधा दूध और आधी चाय दीजिए और ज़रा चीनी ज़्यादा डालिएगा। मुझे तो भाई यह नया फैशन पसंद नहीं। एक तो वैसे ही चाय में पानी काफ़ी होता है और फिर चीनी भी नाम के लिए डाली जाए तो जायका ही क्या रहेगा।
<laughs> कहते तो आप सही हैं।
सुना है सरकार अब ज़्यादा चीनी लेने वालों पर टैक्स लगाएगी।
हम्म, सरकार जो चाहे सो कर ले, पर अगर आमदनी करनी है तो सरकार को बस एक ही टैक्स लगाना चाहिए,
वह क्या?
खूबसूरती पर टैक्स।
<laughs>
मजाक नहीं साहब, यह ऐसा टैक्स है जनाब कि देने वाले चूं भी ना करेंगे। बस शर्त यह है कि हर एक औरत पर यह छोड़ दिया जाए कि वह अपनी खूबसूरती के स्टैंडर्ड के माफिक अपने ऊपर टैक्स तय कर ले। फिर देखिए सरकार को कैसी आमदनी बढ़ती है।
<laughs> वाह वाह, खूब सोचा आपने। वाकई आजकल ये खूबसूरती का सवाल भी बेढब हो गया है। हम लोगों के जमाने में तो यह कभी उठता भी न था।
लीजिए।
लीजिए।
कभी नहीं साहब, कभी नहीं।
आपका क्या ख्याल है शंकर बाबू?
किस मामले में?
यही कि शादी तय करने में खूबसूरती का हिस्सा कितना होना चाहिए?
यह बात दूसरी है बाबू रामस्वरूप, मैंने आपसे पहले भी कहा था, लड़की का खूबसूरत होना निहायत ज़रूरी है। कैसे भी हो, चाहे पाउडर वगैरह लगाए चाहे वैसे ही। बस बात यह है कि हम आप मान भी जाएंगे, मगर घर की औरतें तो राज़ी नहीं होती। आपकी लड़की तो ठीक है।
जी हाँ, वह तो अभी आप देख लीजिएगा।
देखना क्या, जब आपसे इतनी बातचीत हो चुकी है तब तो यह रस्मी समझिए।
<laughs> यह तो आपका मेरे ऊपर भारी एहसान है। <laughs>
और जायचा जन्म पत्र तो मिल ही गया होगा।
जी जायचे का मिलान क्या मुश्किल बात है। ठाकुर जी के चरणों में रख दिया, बस खुद ब खुद मिला हुआ समझिए।
यह ठीक कहा आपने, बिल्कुल ठीक। लेकिन हाँ, यह जो मेरे कानों में भनक पड़ी है, यह तो गलत है ना?
क्या?
ये पढ़ाई लिखाई के बारे में। जी हाँ, साफ बात है साहब, हमें ज़्यादा पढ़ी लिखी लड़की नहीं चाहिए। मेम साहब तो रखनी नहीं है, कौन भुगतेगा उनके नखरों को। बस हद से हद मैट्रिक पास होनी चाहिए। क्यों शंकर?
जी हाँ, कोई नौकरी तो करानी नहीं।
नौकरी का तो सवाल ही नहीं उठता।
और क्या साहब, देखिए कुछ लोग मुझसे कहते हैं कि जब आपने अपने लड़के को बीए एमए तक पढ़ाया है तब उनकी बहुएं भी ग्रेजुएट लीजिए। भला पूछिए नकल के ठेकेदारों से कि क्या लड़कों की पढ़ाई और लड़कियों की पढ़ाई एक बात है? अरे मर्दों का काम तो है ही पढ़ना और काबिल होना। अगर औरतें भी वही करने लगे, अंग्रेजी अखबार पढ़ने लगी और पॉलिटिक्स वगैरह पर बहस करने लगी, तब तो हो चुकी गृहस्थी। जनाब मोर के पंख होते हैं, मोरनी के नहीं। शेर के बाल होते हैं, शेरनी के नहीं।
जी हाँ, और मर्द के दाढ़ी होती है, औरत के नहीं है।
हाँ हाँ, वह भी सही है। कहने का मतलब यह है कि कुछ बातें दुनिया में ऐसी हैं जो सिर्फ मर्दों के लिए हैं और ऊंची तालीम भी ऐसी चीज़ों में से एक है।
चाय और लीजिए।
धन्यवाद, पी चुका।
आप
बस साहब, अब तो ख़त्म ही कीजिए।
आपने तो कुछ खाया ही नहीं, चाय के साथ टोस्ट नहीं थे, क्या बताएं वह मक्खन।
नाश्ता ही तो करना था साहब, कोई पेट तो भरना था नहीं, और फिर टोस्ट वोस्ट में खाता भी नहीं।
<laughs> अरे जरा पान भिजवा देना, सिगरेट मंगवाऊं?
जी नहीं।
पान की तस्त्री हाथों में लिए उमा आती है। सादगी के कपड़े, गर्दन झुकी हुई, बाबू गोपाल प्रसाद आंखें गड़ाकर और शंकर आंखें छिपाकर उसे ताक रहे हैं।
<laughs> यही है आपकी लड़की है। लाओ बेटी पान मुझे दो।
उमा पान की तस्त्री अपने पिता को देती है। उस समय उसका चेहरा ऊपर की ओर उठ जाता है और नाक पर रखा हुआ सोने की रिम वाला चश्मा दिखता है। बाप बेटे चौंक उठते हैं।
चश्मा?
चश्मा? जी वह तो वह पिछले महीने में इसकी आंखें दुखनी आ गई थी, सो कुछ दिनों के लिए चश्मा लगाना पड़ रहा है।
पढ़ाई वढ़ाई की वजह से तो नहीं है ना कुछ?
नहीं साहब, वह तो मैंने अर्ज किया ना।
हम्म, बैठो बेटी।
वहां बैठ जाओ माँ, उस तख्त पर, अपने बाजे वाजे के साथ।
चाल में तो कुछ खराबी है नहीं, चेहरे पर भी छवि है। हाँ, कुछ गाना बजाना सीखा है?
जी हाँ, सितार भी और बाजा भी। सुनाओ तो माँ एक आध गीत सितार के साथ।
उमा सितार उठाती है। थोड़ी देर बाद मीरा का मशहूर गीत मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई गाना शुरू कर देती है। स्वर से जाहिर होता है कि गाने का अच्छा ज्ञान है। उसके स्वर में तल्लीनता आ जाती है, यहाँ तक कि उसका मस्तक उठ जाता है। उसकी आंखें शंकर की झेपती सी आंखों से मिल जाती हैं और वह गाते गाते एक साथ रुक जाती है।
क्यों, क्या हुआ? गाने को पूरा करो माँ।
नहीं नहीं साहब, काफ़ी है, लड़की आपकी अच्छा गाती है।
उमा सितार रखकर अंदर जाने को उठती है।
अभी ठहरो बेटी।
थोड़ा और बैठी रहो उमा।
वो तुमने पेंटिंग वेंटिंग भी?
हाँ वह तो मैं आपको बताना भूल ही गया। यह जो तस्वीर टंगी हुई है कुत्ते वाली, इसी ने खींची है और वह उस दीवार पर भी।
हम्म यह तो बहुत अच्छा है। और सिलाई वगैरह?
सिलाई तो सारे घर की इसी की जिम्मे रहती है, यहाँ तक कि मेरी कमीजें भी। <laughs>
ठीक, लेकिन हाँ बेटी, तुमने कुछ इनाम विनाम भी जीते हैं?
उमा चुप। रामस्वरूप इशारे के लिए खांसते हैं, लेकिन उमा चुप रहती है। उसी तरह गर्दन झुकाए गोपाल प्रसाद अधीर हो उठते हैं और रामस्वरूप सक पकाते हैं।
जवाब दो उमा। <laughs> जरा शर्म आती है। इनाम तो इसने।
जरा इसे भी तो मुंह खोलना चाहिए।
उमा, देखो आप क्या कह रहे हैं, जवाब दो ना।
क्या जवाब दूं बाबूजी? जब कुर्सी मेज बिकती हैं तब दुकानदार कुर्सी मेज से कुछ नहीं पूछता, सिर्फ खरीदार को दिखला देता है। पसंद आ गई तो अच्छा है, वरना।
उमा उमा
अब मुझे कह लेने दीजिए बाबूजी, ये जो महाशय मेरे खरीदार बनकर आए हैं, इनसे जरा पूछिए कि क्या लड़कियों के दिल नहीं होता? क्या उनके चोट नहीं लगती? क्या बेबस भेड़ बकरियां हैं जिन्हें कसाई अच्छी तरह देखभाल कर।
बाबू रामस्वरूप, आपने मेरी इज्जत उतारने के लिए मुझे यहाँ बुलाया है?
जी हाँ, और हमारी बेइज्जती नहीं होती जो आप इतनी देर से नाप तोल कर रहे हैं। और ज़रा आप अपने इन साहबजादे से पूछिए कि अभी पिछली फरवरी में ये लड़कियों के हॉस्टल के इर्द गिर्द क्यों घूम रहे थे और वहाँ से कैसे भगाए गए थे।
बाबूजी चलिए।
लड़कियों के हॉस्टल में? क्या तुम कॉलेज में पढ़ी हो?
जी हाँ, कॉलेज में पढ़ी हूँ, मैंने बीए पास किया है, कोई पाप नहीं किया, कोई चोरी नहीं की और ना आपके पुत्र की तरह ताक झांक कर कायरता दिखाई है। मुझे अपनी इज्जत, अपने सम्मान का ख्याल तो है, लेकिन इनसे पूछिए कि ये किस तरह नौकरानी के पैरों पड़कर अपना मुंह छिपाकर भागे थे।
उमा।
बस हो चुका। बाबू रामस्वरूप, आपने मेरे साथ दगा किया। आपकी लड़की बीए पास है और आपने मुझसे कहा कि सिर्फ मैट्रिक तक पढ़ी है। लाइए मेरी छड़ी कहाँ है, मैं चलता हूँ। बीए पास, ओफो, गजब हो जाता है। झूठ का भी कुछ ठिकाना है। आओ बेटे चलो।
जी हाँ, जाइए, ज़रूर चले जाइए, लेकिन घर जाकर ज़रा ये पता लगाइएगा कि आपके लाडले बेटे के रीढ़ की हड्डी भी है या नहीं, यानी बैकबोन, बैकबोन।
बाबू गोपाल प्रसाद के चेहरे पर बेबसी का गुस्सा है और उनके लड़के के रुलासापन। दोनों बाहर चले जाते हैं। बाबू रामस्वरूप कुर्सी पर धम से बैठ जाते हैं। उमा सहसा चुप हो जाती है। प्रेमा का घबराहट की हालत में आना। उमा, उमा रो रही है। यह सुनकर रामस्वरूप खड़े होते हैं। रतन आता है।
बाबूजी मक्खन।
सब रतन की तरफ देखते हैं और पर्दा गिरता है। तो यह थी एकांकी reedh ki haddi. मैं उम्मीद करती हूँ यह नाटक आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलती हूँ नए वीडियो के साथ। नमस्कार।